डिजेख मुंमास साथ, हमारे स्कूल के प्रिंसिपल जनाब शेख रफीक सहाब, जानल सेक्रेटरी जनाब सैयद खाजी अंसार अलियर्मान साथ, हमारे स्कूल के प्रिंसपल, शेख रफीक सर्थ, सुपरवाइजर, अलहाज अब्दुर रहीम सर्थ, जूनियर के इंचार्ज, अलहाज मुझाहेद अजमल, और नाराइन चिदरवार स्कूल के अर्चम प्रिंसपल, अर्चम मौतमा शाहिन बाजी, और सभी मेरे अजीज, असातेजाद, जेंच और लेडिस, और टीचिंग और नान टीचिंग स्टाफ और प्यारे बच्चों, आज मैं आप लोगों से अठावी साल की सर्वीस के बाद रुखसत होने जा रहे हूँ, आज मेरे लिए ये बहुती एक तकलीफ दुख का लमा है, जो अठावी साल साथ रहने के बाद आप लोगों से रुखसत होना है, ये एक बहुती तकलीफ दुख लमा होता है हर रुखसत होने वालों के लिए, मेरे लिए दूसरी तरफ से ये बहुती खुशकिसमती समझू में, कि आप मुझे ये बहुती अच्छी सोसाइटी में, एक अच्छे इदारे में, अच्छे स्कूल में, और सब अच्छे साथियों के साथ काम करने का मौफा मिला, शायर ये सब को नसीब नहीं होता, ये बहुती खुशनसीब ही हमारी, कि यहां इतना अच्छा माहूल रहा, सबसे पहले मैं अपने सोसाइटी को खायम करने वालो मैं सबसे पहले में जिकर करूँगी, अपने सदर, साबेखा सदर, अलहाज सेद खाजी हामिद अली तन्दी सहाब, और हमारे सोसाइटी के सेकरिटी जनाब, शेख अलहाज शेख मौम्मद सहाब, जिनों ने इस सोसाइटी को खायम किया, आग पचास साल से ये लोग महनत क आग पचास साल होने आ रहे हैं ये सोसाइटी को इनों ने अपनी महनत और मशेखत से इस ख़दर आज खायम किया, कि आज ये वागे महक रहा है, ये गुल्शन आज उन्ही के महनतों का फल है, सोसाइटी के रुह रवा, हमरे सेकरिटी सहाब, शेख मौम्मद सहाब, जिनो आलाया के एक मेयारी शख्स है, जिनोंने ये पचास साल की महनत के बाद, ये सोसाइटी आज ये महक रहे है, आपने हमें जो ये मुखाम दिया है सोसाइटी का, आपकी महनतों का फल है, आपने एक अपना मेयार बनाया, एक शराकत बनाई अपनी, बलके पूरे नांदे डि इस्टिक में ये सोसाइटी अपनी टॉप नंबर पर है, आपकी ही महनतों का फल है, आप अपने सारी जिन्दगी की महनत लगा इसमें, आप अपनी जो शराकत बनाई, सोसाइटी आज एक पहचान बनाई आपने, आपने एक पहचान बनाई नांजर डिस्टिक में, एक ना कि आप में जो काम लेने का काम कराने का मयार है, आप में मैयारी शक्स है, जो आप काम कराते हैं, रहां हिस्का कुछ अदाद है, जो कभी किसी को यहां पर नहीं किया गाíamos, कभी इंसेड नहीं की गह हमारी, बहुत खुश्किसमती है कि कभी तनाव नहीं रहा काम के दोरा में इसलिए नहीं रहा क्यूंकि कभी कर्चर नहीं किया गया हर काम में आप ताउन करते हैं हमारी हमारी हर काम में ताउन करते हैं हर जगा सपोर्ट होती है हर काम करने वाले की सपोर्ट की जाती है कभी किसी को कोई तकलीफ नहीं, कभी रुकावत नहीं डाज दिया यही आपकी एक शान है इस सोसाइटी की जान है जो इतने सानों से खिद्मत अंजाम दिये इसी लिए आज ये गुशन महग रहा है आपकी जो महनत है इसके लिए हम जितना शुकर अदा करें यह कम है अल्ला ताला आपको सहब दे और उमर दे आपकी रहे वराई में ये काम अंजाम देते रहे मैं आपके लिए शेरास करूंगी मिटा दे अपनी हस्ती को गर्चे मर्तबा चाहिए के दाना खाक में मिलकर गुले गुजार होता है अपने इतनी दावील 28 सार की सर्वीस के दोरान यहां पे हमारे तीन प्रिंस्पल रह चुके हैं सबसे पहले मैं जिकर करूंगी मुहमद मुईजदीन अलाग मुहमद मुईजदीन सरकार जीनोंने स्कूल की खायं के सो जमाने से शुरू से यह हैड मास्टर थी इनोंने बहुत महनत की स्कूल की तरफिक के लिए भी बहुत अच्छा डिसिप्लिन खायं किया इनके जमाने में अच्छा एच्छम कोंगे अवार्ड भी में चुका और दूसरे मास्टर इनके साथ हम 20 साल काम कर चुके इसके कोई दुश्वारी नहीं आई अलहमदुल्ला सब यहां हमेशा हर एक दूसरे का सपोर्ट करते रहे तावून रहा हमारे साथ काम करने में दूसरे एच्छम रहे जो हमारे सोसाइटी के जॉइन सेक्रेटरी भी है जो हमारे असात-असा भी रह चुके जनाब अनसार अर्मान अलिसर यह एकजाम इंचाज भी थे इनके बहुत सारे रोल रहे स्कूल में सुपर्वाइजर का भी काम किया इनों फिर इनोंने एच्छम का भी अहदा संबाला और आज भी इनका स्कूल से रख खाय है डबल रोल है इनका कि आज यह भी जाइन स्कूल के हैसिया स्वी स्कूल में अपना रख खायम रखते हैं अब मैं तीसरे फ्रिंस्पर की जिकर करूँगी जो मुझे बहुत ही खुशी और मसरत की वास है मेरे लिए जो हमारे स्कूल के स्टूडेंट रह चुके है अलहार शेख रफिक सर्थ आज वो एच्चम का अहदा संबाले हुई बहुत ही खुशी की बाते बच्चों आफ गौर्ट से सुनें जो यह स्टूडेंट थे और आज एच्चम का ही अहदा संबाले है बहुत अच्छी तरह से यह अपना काम विद्मत अंजाम देते हैं कि हमारे स्टाफ के बहुत जूनियर रह चुके है हमारे स्टाफ के हमसे बहुत जूनियर रह चुके है लेकिन भी हमसे सीनियर लोगों से बहुत लेहाज और अदब के दाहरे से लेहास के रखते हुए इनों ने हमारे से काम दिया कभी कोई नोग जोग नहीं हुई हमसे कोई भी कोई नाइस्टेफास ही नहीं हुई यह बहुत खाबिले जिकर बात है जो हमसे जूरियर होकर भी सीनियर के होदे प्याने के बाद भी बहुत लिहास रखते हो इनों हमसे काम दिया बहुत इसका मैं मुबारक बादी दूँ इनको और अच्छी तरह से आज मैनेज कर रही है अपना फिर्मत अंजाम दे रहे स्कूल भी माशाला बहुती तरहे पर है अच्छा डिस्सिप्लिन खाइम किया इनों जो बहुत खादिल है तारीफ है अल्ला ताला इनको हमत दे कि या आगे भी अपने सीनियर्स के साथ अपना स्कूल परवान चड़े और आगे-आगे तरफी रहे मैं अपने साथियों सभी असा तरजा का जिकर करूँ सभी स्टाफ देडी, जेंग, स्टीचिंग, नॉन टीचिंग स्टाफ जो मेरे लिए कभी कोई मुझे पराए नजर ने आए जो बहुत हुनहार, महनती, बहुत सल्धायत वाले के मालिक है सब मुझे कभी किसी में कोई वेरियर्स नजर ने आए मैं इन सब से सीनियर थी इसलिए मुझे सब छोटे वेहन भाई की तरह लगे और सेक्रीटि साब हमेशा कहते एक फैमली मेंबर्स की तरह रहके काम करो एक टीम वर्ग करो आपकी रहनमाई भी अच्छी रही हमारे लिए कि हमेशे हमको ऐसा लगा कि हमेशा एक फैमली मेंबर्स है हम सब एक घर के है इसलिए एक टीम वर्ग करने के लिए पहले एक दिल से खुशी से काम होना चाहिए यही समझकर मैं सबसे विला जिजग अपने वहन भायों की तरह रहने की कोशिश की और अलहमदुलिल्द पुरी सर्विस के दौरान किसी खिसम का तनाव नहीं रहा हुझे किसी खिसम का मुझे तनाव नहीं इसलिए दिन एरहा कि सोसाइटी में कोई टार्चर नहीं दिया सबसे बड़ी एहम बात और एहम शक्सियत हमारे सोसाइटी के रूह रहा कभी किसी खिसम की इंसान को जहनी तलाव नहीं दिया कभी किसी को रुकावत नहीं डाली कभी किसी को शिकायत का मौफ़ा नहीं दिया यह हमारे लिए बहुत नसीबी की बात है जो इतनी अच्छी सोसाइटी और इतनी अच्छे साथियों का साथ मिला मुझे तो सबी साथियों के साथ एक बहन भाई की तरह रहने का मौपन मेला, जो मेरे लिए एक लम्हा यार्गार रहेगा, मैं बहुत शुक्र गुजार हूँ आप सब की जो कब जबी भी मुझे किसी भी काम की जरुरत पड़ी, सेक्रेटरी साफ से लेकर असातजा और प्यूंस तक क्लर्क स्टाफ सभी ने म मेरे लिए बहुत खुशी के बाद है, अब मैं अपने स्टूडेंस प्यारे बच्चों से कहूंगी, आप लोग इस चमन के फूल है, यह गुल्शन आप से महिकता है, आपने अभी देखा, कि अपने स्कूल के एच्चम खुद, अपने स्टूडेंट रहे, बहुत सारे ऐस आप अपनी महनत से हमारे सदर और सेक्रेटी ने ये सोसाइटी और स्कूल खाइल किया, जिस महनत से तो जब जाके ये विशन इस ऐसा महिक रहे, आप भी उसमने महनत से अपना उस्तप्बिल सवाने की कोशिश करें, आप अपना इतनी ही महनत अपने तालीम हासिल करने के लिए करें और अपना मुस्तक्बिल बनाए अपने खानदान का नाम अपने असातजा का नाम अपने सोसाइटी का नाम अपने स्कूल का नाम रोशन करें गएर खौम आगे जद जा रहे हैं दिन बदिन हमको भी आगे बढ़ना है इस यह आडवांस टेकनोलिजी का जमान है ज आप ये अच्छी तरह समस्च ले के तालिम के भी और दो साती है जो तालिम के साथ खुद ही चलते आते हैं एक दौलत और शहरत उसके साथ ही है दोनों दो बाजू है जब तालिम हासी हो तो ये दो भी खुदी मिल जाती है तो अल्ला ताल आपको भी इल्म से दौलत और इज़त से नवाजे अपने घर का खांदान का सोसाइटी का सब का नाम रोशन करे अगर तालिम के दौरान कुछ आपको नागवार अलफाज लगे होंगे या मार से कुछ तकलिक होंगे तो मैं आप लोगों से माफी चाहती हूँ जो आप उमीद है आप लोग माफ करेंगे और मैं सब भी अपने साथियों सबी टीचिंग, नौन टीचिंग स्टाफ अपने सुसाइटी के रूह रवा सभी से आप लोगों से भी शुकर गुजार हूँ कि आप लोगों ने हर वक्त लमें जो भी जब भी मुझे जरुवत रही काम की, किसी भी वक्त में मैं आपकी बहुत शुक्र गुजार हूँ ये बहुत बड़ा अल्ला का इहसा है कि आप जैसे अच्छे लोगों में, अच्छी सोशाइटी में रहने का मौपा में लाए और माफी चाहती हूँ अगर मुसे कुछ गलती हो ये कुछ बातों में जाने अंचाने में कुछ नागवार बात बुजरी हो तो माफ कर दे इतना करकर अलाखरी में मैं एक जुम्ला कहना चाहती हूँ शायद ये मेरे लिए बहुत जरूर है इस सोशाइटी मदे इस शाड़ा मदे मला कोनी ही काहिं टास दिले लानाइब